नेक्स इस पोट एंड ट्रेडिंग टाउं था वो शेहर मतबुन वपारी मार्गों के साथ विक्सित हुए थे ठीक है दिली सल्तानों के साथ जो मुगल समराट दुवारा भी इनका हैंडी क्राफ्ट के लिए एक मुख्चिन विक्सित किया गया था अडियर्ग देवल पिरेड तुर्किश रूस और जो आजनेतिक और आर्थिक पुलिस की संख्या को भी पेश किया था जिसमें अगया था इकनामिकल जो शेहर थे उनकी स्थापना करने की मदद की थी ठीक है the growth of mark of increase the both internal and external trade ये दोनों जो growth हुई थी मारगनों ने increase किया था internal and external trade को ठीक है for the development of internal trade as a network of road which bullied the linked various part of the country कि अपने जो network को develop करने के लिए internal trade को develop करने के लिए उने कौन सा network चूज किया था road was bullied with the link of various part of the country शेर्शा सूरी re-erapted the assistant imperial road of and developed into the famous शेर्शा सूरी मारगनों था grand trunk road जिसको grand trunk road बोला गया है शेर्शा सूरी मारगनों अपलाई किया गया था बनाया गया था which is connected था जो सबसे लंबा route बनाया गया ठीक है सनार गाउं near the धाका to Peshawar in the northwest region now in Pakistan ठीक है many villages and shall develop along the road and changes into the commercial town understood this one समझागी ना कि जो शेर्शा सूरी के पराचिन शाहिस सडक की मरमत और उसके जो परशिद्ध जो शेर्शा सूरी मारग था ठीक है आप जो grand trunk road में विक्सित किया गया है जो उत्तर पश्रम के शेतर में धाका के पास सनार गाउं को को पेशावर से जोडता है ठीक है इस गाउं की गाउं और साडियां की कई वपार और कारी का तुतपादन परवेश दुवार और दक्षिन भारत की सडक के साथ विक्सित हुए हैं understood this one then India has a historical trade link which the other empire the world like Greek Roman Mesopotamia as well as Chinese की जो इंडिया है उनका historical trade link भी है किसके साथ the other empire के साथ the world link Greek के साथ Roman, Mesopotamia and as well as Chinese these martin time trade route led by the growth of trading port during the medieval period किसमें किया कि अन्ने समराजों से जैसे उन्होंने Greek, Mesopotamia के साथ चीन के साथ इत्यासिक वपार के सबंद भी थे इन समुंदरी वपार मारगों के मदक जो medieval period के दोरान वपार एक बंदरगा का विकास किया गया था ठीक है विद दा अमर्जंस अफ दा न्यू रूल अस वेल आज इंपायर लाइक जहांगीर न्यू पोर्ट ताउन बंदरगार न्यू पोर्ट को क्या बोलते हैं बंदरगार न्यू पोर्ट ताउन चेम इंट दा बिगें न्यू असचई का दे दा बागोट जिएू आलास्पुजा ? अलासपुजा, बॉँचलो, अरिकंदू डेकिने नू पोर्ट चीरत, हॉब्ट मसूली पत्नhl चामी थीजिए। खियँocnd लिए्टाा हो ऑँड़ आंट अबगार Bㄱोट इनन movement commercial टाउन ठीक है इसमें क्या आ जाता है कि जहाता कि जो यूर्पेन वपार के शाष्क दुवारा सूरत मदरास हो गया ठीक है कॉलकत्ता बॉंबे ऐसे स्थानों परबस्तियों की स्थापना की और उनको वपार करने की अनुमती दी गई ठीक है अनेटवर्क ओफ स्मोल टाउन एक्स्ट इस अनेटवर्क ओफ स्मोल टाउन दूरिंग दा मैदिवल पीरियड मैनी टाउन मर्ज कर दिये गए थे सम टाउन वर दा सीट ओफ दा पावर और पॉर्ट फैसलिटीज और कमर्शिल सेंटर वाइल अदर टाउन लग्ट अक्टिविटी ओफ ग्रेटर एक्कनोमिक और अड्मिस्ट्रेटिव सिगनिफिकेंस दा फॉर्मर टाउन कैन बी क्लासिफाइड दा बिग टाउन वाइल दा लेटर एज अज स्मोल टाउन इसमें क्या आ गया कि जो कि मैधिवल पिरट के टाइम में काफी जो टाउन से उनको मर्ज कर दिया था सम टाम वेर जिनकी सीट्स के दवार जो पॉर्ट की फैसलिटी से दूर थी ठीक कुछ कस्पे ऐसे थे जो बंदरगा की सुवीदा और बंदरगा की जो सुवीदा होती ठीक उनको किसके क्लासिफर के किसके में किया गया था बिग टाउन में वाईल दा लेटर दन स्मॉल टाउन अंड़िसटुट्टूड? इस टॉड़ी अबाउट दा बिग टाउन इन दिस चैप्टर नाव लेट अस टॉड़ी अबाउट दा स्मॉल टॉड इस टाउन अमर्स फ्रों विलेजेस की जो यह टाउन थे वह विलेजेस से इमर्ज किया गया थे देवर्वर्दा होम पैटी फार्मर्स टेडर लोकल आच मंडी बोलते हैं आजकर मंडी में सेल कर देते हैं वाहल अफ्यू अधर स्वाल्ट वाहल लेट हता है जो को बोलते हैं अधा जिसको अजकर हट बोलते हैं ठीक है वर्चो अफ्ट अलाइटन workshops अर्फ अप इंदा आइटम सेल इन मार्केट समाट आटिशन दिस्प्लेशं there were another group of trader who came adjoining villages or far off places by the items and interest as well as sell the product such as salt, spices, campos etc ठीक है कुछ ऐसे material होता था जो भी material जो small town के लोग होते थे, villages के लोग होते थे वो अपना material क्या कर देते वही शोटी-शोटी markets में बजारों में जाकर, मंडी में जाकर सेल कर देते थे जो छोटी-शोटी shops होती थे जिसको आज कल हम हट बोलते हैं वहाँ पे वह अपना material रैडी करते और सेल करते जैसे कई craft person होते थे ठीक है जो आर्टिस्ट होते थे तो वह अपना material बनाते थे और गलियों में लगा के डिस्प्ले करके वह सेल करते थे थे understood this